हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ चर्चा करूंगा Meghmani finechem लिमिटेड के बारे में। मैं फर्स्ट टाइम इस कंपनी के बारे में आपके साथ चर्चा करूंगा, क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में। क्वार्टरली, एनुअल सभी तरीके के रिजल्ट इस कंपनी के अंदर है। ये कौन सी कंपनी है सर, ये तो लिस्टेड ही नहीं है, हमने तो नाम ही आज पहली बार सुना है। ऐसा तो नहीं हो सकता कि नाम ही आपने पहली बार सुना हो, क्योंकि ये शेयर की चर्चा अब मैं मेघमणि के शेयर्स के साथ करता रहा हूँ। हाँ, ये वही कंपनी है जिसके शेयर्स Meghmani Organics लिमिटेड के शेयर होल्डर्स को मिलेंगे। अब ये कंपनी एक सेपरेट कंपनी की तरह डील की जाएगी। ये जो Meghmani finechem लिमिटेड है, अब ये एक सब्सिडरी कंपनी नहीं है Meghmani Organics लिमिटेड की, यानी कि आज उसकी जगह अगर हम बोलें Meghmani ऑर्गेनोकेम की सब्सिडरी कंपनी नहीं है ये। आज एक इंडिपेंडेंट कंपनी की तरह हम इसका वैल्यूएशन करेंगे। इसके जो रिजल्ट्स हैं वो स्टैंडअलोन फाइनेंशियल स्टेटमेंट आपके सामने है। ये जो कंपनी है ये पहले एक छोटे साइज़ की कंपनी हुआ करती थी, इसीलिए कंपनी जो है इसको सब्सिडरी के माध्यम से चलाया करती थी एम ओ एल। लेकिन अब ये कंपनी एक बड़ी कंपनी बन गई है, जिसकी वजह से इसका डीमर्जर कर दिया गया और अब ये शेयर बाजार में भी लिस्ट होने जा रही है। और करीबन डेढ़ महीने से लेकर दो महीने का समय जो है हमें लगता है कि लगने वाला है इस शेयर्स को लिस्ट होने में। तो इस क्वार्टर के जो रिजल्ट आए, यानी कि मार्च क्वार्टर के, और इसके अलावा जो पूरे साल भर के रिजल्ट आए, उन सब के बारे में हम चर्चा करेंगे इस वीडियो के अंदर। ये जो वीडियो है ये हमारी नॉर्मल प्लेटफॉर्म के ऊपर आ रही है, यानी कि हम सभी जो हमारे Meghmani Organics के जो व्यूअर्स हैं उन सब के लिए ये वीडियो उपलब्ध होगी। इसके अलावा Meghmani finechem लिमिटेड के वैल्यूएशन से रिलेटेड एक वीडियो अलग से जो है हम पेश करेंगे अपने अल्फा मेंबर्स के साथ विद इन वन और टू डेज़, यानी कि एक से दो दिन के अंदर हम वो वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे। तो अल्फा मेंबर्स के साथ हम एक नई वीडियो Meghmani Organics लिमिटेड के रिजल्ट के, Meghmani finechem लिमिटेड के रिजल्ट के बाद क्या इसकी फेयर वैल्यूएशंस निकलती है इन रिजल्ट्स के बेसिस पे, और उन वैल्यूएशंस के अंदर हम आपके साथ चर्चा करेंगे अर्निंग बेसिस के ऊपर, बुक वैल्यू बेसिस के ऊपर, कैश फ्लो मॉडल्स के ऊपर, ईबीटा बेसिस के ऊपर, यानी कि जो ऑपरेशनल्स हैं, और इसके अलावा इस Meghmani finechem से मिलती हुई जो बाकी कंपनियां हैं उनके साथ हम कंपेयर करें विद ग्रोथ मॉडल, यानी कि जो ग्रोथ है वो सब कुछ आपको उस वीडियो में मिलने के लिए जा रहा है। तो ये मैं आपके साथ सीधा-सीधा चर्चा कर रहा हूँ रिजल्ट के बारे में। वैल्यूएशन की चर्चा एक अलग वीडियो के अंदर मैं आपको बोल रहा हूँ, एक से दो दिन, हो सकता है तीन दिन भी लग जाए, क्योंकि मुझे उसके लिए काफ़ी स्टडी करनी है, काफ़ी तैयारी करनी है। तो वो जो भी मैं चर्चा आपके साथ करूँगा तो मुझे लगता है क्योंकि कल फ्राइडे है तो ट्रेडिंग डे है, तो सैटरडे या संडे के अंदर, तो संडे इवनिंग तक या, अ, सैटरडे इवनिंग तक मैं ट्राई करूँगा कि Meghmani Organics, अ, Meghmani finechem की वैल्यूएशन रिपोर्ट सभी अल्फा मेंबर्स को उपलब्ध हो जाए।
ये है Meghmani finechem लिमिटेड। ये जो कंपनी आपके सामने स्क्रीन पे नज़र आ रही है, इसकी जो सेल थी, क्योंकि आपको इसमें रिजल्ट देखने से ज़्यादा इंटरेस्ट मेरी बातें सुनने में, तो मैं वही बात बोलूँगा, क्योंकि इसमें से आधी चीज़ जो लोग मोबाइल से देखते हैं उनको शायद नज़र भी ना आती हो। तो मैं आपको एक सीधा सीधा आपको आकलन बताता हूँ कि एनालिसिस हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी करेंगे, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी करेंगे। देखिएगा, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे इसलिए करेंगे क्योंकि सेम सीजन का पता चलता है, क्योंकि सीजनल बिजनेस है, और सॉरी ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर इसलिए करेंगे कि क्योंकि बिजनेस में जो एक्सपेंशन हुए हैं उनका असर को हम इवेल्युएट कर सकें। तो देखिएगा, ये जो कंपनी है, पहले हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखते हैं, एक सौ sorry year on year basis पे देखते हैं, 120 करोड़ की सेल करती थी पिछले साल। अब ये जो सेल की है इसने की है 258 करोड़, यानी कि 120 करोड़ की सेल 258 करोड़, यानी कि करीबन करीबन 125% का इजाफा सेल के अंदर, यानी कि डबल से भी ज़्यादा ये हुआ है इसकी सेल्स के अंदर। ये मैंने आपके साथ चर्चा भी की थी कि ये कंपनी काफ़ी ग्रोइंग कंपनी है, मैंने आपके साथ जो पीछे एनालिसिस किए तो उनके अंदर भी। अब ये 120 करोड़ की जो सेल है ये 258 हो गई। अब खर्चे भी उसी तरीके से होने, तो हमने सारे खर्चों को देखना है कि देखिएगा ये खर्चे थे 59 के रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड, जो अब खर्चे हुए हैं 122 के। 122 में से इनके पास कुछ इन्वेंट्री बढ़ी है, पिछले साल थी, अ, 1.6 करोड़ की, इस बार 4 पॉइंट, तो आप मोटा मोटा 3 लगाइए तो 119 करोड़ का मटेरियल का खर्चा 59 के सामने ऑलमोस्ट डबल, डबल सेल से ज़्यादा है, तो अल्टीमेटली मटेरियल का खर्चा, इसका मतलब, मतलब है कि मटेरियल की कॉस्ट का ज़्यादा प्रेशर इस कंपनी के ऊपर नहीं पड़ा है, यानी कि जो मटेरियल इनको जिस रेट पर पहले मिल रहा था उसी के आसपास जो है ये अभी भी परचेज कर रहे हैं, तो वहाँ पर जो है मटेरियल की जो कॉस्ट है उसका बेनिफिट जो है इनको अभी भी जारी है। ये है सैलरी 7.52 करोड़ की सैलरी देते थे एक क्वार्टर में, अब ये हो गई है 14.78, यानी कि ऑलमोस्ट डबल, यानी कि 15 करोड़ ही हो गई। तो सेल डबल, खर्चे डबल, एक्सपेंशन हुए थे उसलिए। तो यहाँ पर हम आगे चल के देखेंगे जब इसकी एनुअल रिपोर्ट आएगी कि क्या डायरेक्टर्स ने तो अपनी तनख्वाह नहीं ज़्यादा बढ़ा लिया, तो इस पर हम गौर करेंगे। तो ये आपको देखना है। तो जो, अ, क्या रेमुनरेशन सबकी एम्प्लॉयज़ की बढ़ी है या खाली डायरेक्टर्स की बढ़ी है, तो ये हम देखेंगे जब कंपनी की एनुअल रिपोर्ट आ जाएगी। बट अब हम अभी हम इस पर कोई भी डाउट हम करते नहीं है। Reason is very simple, simple इसलिए है क्योंकि जो भी एक्सपेंशन हुए हैं क्लोरोमीथेन में, हाइड्रोजन पेरोक्साइड में और जिस तरीके के और बाकी एक्सपेंशन चल रहे हैं, उन सब एक्सपेंशन को देखते हुए यहाँ पर हमें लगता है कि ठीक है, सेल डबल किया, खर्चा भी डबल होने दो। फाइनेंस कॉस्ट यहाँ पर कमी आ गई है, जहाँ 5 करोड़ का ब्याज देते थे अब 4 करोड़ का ब्याज है, इसका मतलब है डेट को कम कर लिया गया। गुड, ये अच्छा है साइन। डेप्रिसिएशन 10 से 21 हो गया क्योंकि साइज ही डबल हो गया फैक्ट्री का, कंपनी का, तो डेप्रिसिएशन भी डबल है। इसी तरीके से अदर एक्सपेंसेस 24 से बढ़ के 44 है, तो डबल से थोड़े से कम, यानी कि 4 करोड़ का बेनिफिट है। तो इस तरीके से इसका जो बेनिफिट है वो आपको प्रॉफिट में नजर आएगा। पिछले साल 14.52 करोड़ का प्रॉफिट था जो 54 करोड़ का हो गया है, यानी कि अगर आप देखें profit before exceptional items three times हो गए हैं, थ्री टाइम्स हो गए हैं, यानी कि 200 परसेंट से भी ज़्यादा प्रॉफिट बढ़ गए हैं। तो ये चमत्कार कैसे हुआ? ये चमत्कार कैसे हुआ? ये चमत्कार हुआ है जी बिजनेस के एक्सपेंशन से। तो जब हम कभी भी ग्रोथ वाली कंपनीज को इवेल्यूट करते हैं तो ये चीज़ें हम कंसिडर करते हैं कि जब कंसिस्टेंटली जो कोई कंपनी ग्रो कर रही होती है तो उसकी प्रेजेंट अर्निंग को नहीं हम कंसिडर करते, क्योंकि वहाँ पर जो ग्रोथ वाली कंपनीज है वहाँ पे फ्यूचर के अंदर एकदम वैल्यूएशंस चेंज हो जाती हैं। तो ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर हम यही बात कहेंगे कि प्रॉफिट जो है काफ़ी अच्छे हैं और अगर डबल से भी ज़्यादा प्रॉफिट है तो, लेकिन ईपीएस डबल से ज़्यादा नहीं होगी, क्योंकि उसका रीज़न है डाइल्यूशन ऑफ इक्विटी शेयर्स, यानी कि नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ने की वजह से आपको ईपीएस में इतनी तरक्की नज़र नहीं आएगी, क्योंकि जो शेयर्स एक्स्ट्रा अलोकेट होंगे उनका असर जो है थर्ड क्वार्टर में है, लेकिन पिछले क्वार्टर में नहीं है। तो ध्यान रखिएगा। तो जो प्रॉफिट है वो नेट थर्टीन करोड़ से बढ़कर थर्टी टू करोड़ हो गए हैं। तो तेरह करोड़ का प्रॉफिट आफ्टर चार्जिंग टैक्स, तो तेरह करोड़ से बढ़कर थर्टी टू करोड़, तो तेरह करोड़ से थर्टी टू करोड़ प्रॉफिट है। और इस क्वार्टर के अंदर एक और सबसे खास बात है कि इस क्वार्टर में काफ़ी जमकर इन्होंने टैक्स की पेमेंट करी है, यानी कि जो डेफर टैक्स के बेनिफिट्स हैं, यानी कि जिनके एक्सपेंसेस के बेनिफिट इनको अभी नहीं मिल रहे हैं, इन्होंने सरकार को एक तरीके से एडवांस टैक्स दे दिया है। तो जो एडवांस टैक्स है वो एक तरीके से चला गया, यानी कि उसको बुक्स ऑफ अकाउंट में प्रोवाइड कर लिया है। तो इस वजह से भी आपको प्रॉफिट घटते हुए नजर आ रहे हैं। अब ये देखिएगा यहाँ पर, तो जो भी टोटल कंप्रीहेंसिव इनकम है वो तेरह करोड़ से बढ़कर थर्टी टू करोड़ हो गई और ईपीएस तीन रुपये सत्ताईस पैसे से बढ़कर सेवन पॉइंट एट नाइन हो गया। ये जो ईपीएस है ये मेरे काम का नहीं है, क्योंकि मेरे काम का है डाइल्यूटेड ईपीएस। डाइल्यूटेड ईपीएस इसलिए क्योंकि कंपनी के शेयर होल्डर्स फंड के अंदर एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो आगे चल के इक्विटी शेयर बदल बन सकता है। तो वो बनेगा या नहीं बनेगा वो तो आने वाला समय बताएगा, लेकिन उसमें बनने का पूरा पोटेंशियल है। तो उसके एंगल से अगर हम देखें तो पाँच रुपये और इकसठ पैसे की ईपीएस आई है। अगर इसी को हम पूरे साल भर पे लेके जाएँ तो तेईस रुपये की ईपीएस आएगी जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, और दस परसेंट की से लेके बीस परसेंट तक की ग्रोथ हम मानते हैं कि आगे भी होगी। तो एक्सपेक्टेड अर्निंग जो है नेक्स्ट ईयर की वो तीस की बनती है। तो उसको हम वैल्यूएशंस में यूज़ करेंगे, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। तो तीस रुपये की हम ईपीएस से सारी वैल्यूएशंस को करेंगे आगे चल के। ये है बैलेंस शीट का साइज़। तो बैलेंस शीट के अंदर जो मेजर चीज़ें आपने देखनी है वो देखनी है कि कंपनी ने असेट्स कैसे बढ़ाई हैं। देखिएगा 440 करोड़ की असेट थी प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट पिछले साल, तो 1070 करोड़ की असेट्स हो गई हैं। तो आप समझ सकते हैं कितना विस्तार इन्होंने किया है बिजनेस के अंदर। यानी कि एक 440 करोड़ वाली फैक्ट्री को आपने 1070 करोड़ की फैक्ट्री बना दिया है। लेकिन ध्यान रखिएगा इसमें से 691 करोड़ का जो काम पिछली बार चल रहा था वो कंप्लीट हो गया, अब उसमें से केवल 125 करोड़ का काम बाकी है जो अभी कंप्लीट हो जाएगा। तो मोस्टली काम इनका कंप्लीशन की तरफ है, केवल 125 करोड़ का काम अभी बचा हुआ है, ये भी आगे चल के कंप्लीट हो जाएगा। तो जिसको हमने 10 से 20 परसेंट की ग्रोथ में भी डिस्काउंट किया है।
उसके बाद है देखिएगा इन्वेंट्रीज, तो इन्वेंट्रीज बढ़नी है, स्टॉक जो माल बनता ज़्यादा है, बिकता ज़्यादा है, तो रखा भी ज़्यादा जाएगा। ट्रेड रिसीवेबल जहाँ पे पैसा उधार देते छिहत्तर करोड़, अब एक सौ अट्ठारह करोड़, तो अल्टीमेटली बिजनेस का साइज बढ़ रहा है तो सब कुछ बढ़ना ही था। अब कंपनी ने कुल हमारी शेयर होल्डर्स की वेल्थ को कितना इंप्रूव किया, तो देखिएगा शेयर कैपिटल तो सेम है। ये देखिएगा जो 330 करोड़ रुपए का शेयर होल्डर फंड था वो बढ़कर 431 करोड़ का हो गया, यानी कि कंपनी ने शेयर होल्डर फंड में कितनी बढ़ोतरी की। तो आप ये देखिएगा ये जो बढ़ोतरी है ये करीबन 30% की है, तो इसका मतलब है कि इस कंपनी ने बैलेंस शीट वैल्यू 30% बढ़ा दी है। तो ये जो बैलेंस शीट वैल्यू 30% बढ़ाई है, मैं इस, इसको कंसिडर नहीं कर रहा हूँ, इंस्ट्रूमेंट एंटायरली इक्विटी नेचर, ये प्रेफरेंस शेयर्स हैं तो इनका कोई असर जो है हमारे लिए आना नहीं है। और यहाँ पर देखिएगा तो 330 से 431 करोड़, तो ये जो 330 करोड़ का रिजर्व सरप्लस था वो 431 करोड़ का जो है रिजर्व एंड सरप्लस हो गया। तो आप यहाँ पर इस बात को समझेंगे कि शेयर्स की बुक वैल्यू क्या बनती होगी, तो बुक वैल्यू बनेगी करीबन एक सौ दस रुपये के आसपास, तो 110 और 115 के बीच में जो है इस शेयर्स की बुक वैल्यू बनेगी। तो ये हमारे को वैल्यूएशंस में भी काम आएगा। तो ये मैंने आपको कैलकुलेट कर दिया, तो आप अपने हिसाब से भी इसकी price to book value calculate कर सकते हैं। एक सौ दस रुपये की बुक वैल्यू वाला ये शेयर जो हमें मिलेगा, और देखिएगा हज़ार के बदले में हमें 24 शेयर्स मिलेंगे, यानी कि एम ओ एल के यानी कि Meghmani Organics लिमिटेड या Meghmani ऑर्गेनोकेम के जो एक हज़ार शेयर्स हैं उसके बदले में हमें इसके सॉरी 94 शेयर्स मिलेंगे। तो ये जो 94 शेयर्स हमें इसके मिलने वाले हैं तो उसके हिसाब से वैल्यू निकाल सकते हैं कि जो आपको फ्री में शेयर्स मिलने हैं उसकी वैल्यू। ये है cash flow statement. Cash flow statement भी काफ़ी मज़ेदार है। मज़ेदार इसलिए है कि ये देखिएगा जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है मैं उससे कैलकुलेशन नहीं कर रहा, आप कैश देखिएगा कि कैश कितना जनरेट किया। पिछली बार इन्होंने ऑपरेटिंग एक्टिविटी से एक सौ चौंसठ करोड़ का कैश जनरेट किया था, जो 229 करोड़ का कैश जनरेट किया है। तो जो कैश फ्लो है वो काफ़ी मजबूत है, यानी कि हालांकि कुछ जगह पे इनकी रिकवरी नहीं आ रही है, जैसे डेटर्स तो इन्होंने माल तो बेच दिया लेकिन रिकवरी नहीं आ रही है। तो यहाँ पर थोड़े से कंसर्न्स हो सकते हैं बाजार को कि आप पैसा माल तो बेच रहे हैं लेकिन रिकवरी नहीं आ रही। लेकिन अभी नया बिजनेस है, नया प्रोडक्ट है, तो नए नए ग्राहकों को जो आप पकड़ के लाते हो अपने बिजनेस में तो उनको उधार भी देना पड़ता है, तो उस वजह से भी ये हो सकता है। तो ये जो रिकवरी है वहाँ पर रिकवरी के फ्रंट पे आपको थोड़ा सा प्रेशर आपको देखने के लिए मिलेगा। और इसी तरीके से आपने उधार वालों को जिनसे आप माल ले रहे हैं उनको भी आप डिले कर रहे हैं, तो इस तरीके से भी आप ये देख सकते हैं कि जो ट्रेड पेबल्स हैं वो भी बढ़े हैं हमारे, जैसे डेटर्स बढ़े हैं, ट्रेड रिसीवेबल्स बढ़े हैं, उसी तरीके से हमारे क्रेडिटर्स भी बढ़े हैं। तो इस तरीके से कुल मिलाकर कैश फ्लो स्टेटमेंट भी बहुत बेहतरीन है और डेप्रिसिएशन का खर्चा काफ़ी ज़्यादा है। तो इससे आप ये समझ सकते हैं कि कंपनी 229 करोड़ का अगर कैश जनरेट कर रही है ऑपरेटिंग कैश फ्लो, तो ये हमारे वैल्यूएशंस में किस तरीके से अहम भूमिका निभा सकता है, ये देखेंगे हम अपनी वैल्यूएशंस वाली वीडियो में। तो रिजल्ट जो है बम्पर रिजल्ट है और एमएफएल के शेयर होल्डर्स को कोई डिविडेंड नहीं मिलेगा। इस वीडियो के बाद मैं आपको Meghmani Organics लिमिटेड की भी जो है रिजल्ट एनालिसिस आपको करता हुआ नजर आऊँगा। हो सकता है कि आज की जो डेली वीडियो है उसके बाद आए, या आज ना आके कल सुबह मॉर्निंग सेशन में या थोड़ा सा लेट सेशन में नाइट में उसके रिजल्ट हम आपके साथ पेश करेंगे। तो ये Meghmani finechem के जो रिजल्ट्स हैं वो काफ़ी दमदार रिजल्ट। आपकी क्या प्रतिक्रिया है ये आप जो है मुझे बता सकते हैं कि कमेंट बॉक्स में ये रिज़ल्ट आपको कैसे लगे। मुझे ये रिज़ल्ट काफ़ी बेहतरीन लगते हैं और हमें ऐसा लगता है कि जो 20-22 रुपये की ईपीएस है, हमें थोड़ी सी उम्मीद इससे थोड़ी ज़्यादा थी। तो मुझे ऐसा लग रहा था कि पूरे साल भर की जो उम्मीद है वो 30 रुपये की ईपीएस आएगी, लेकिन कंपनी ने 24 रुपये की ईपीएस दी है और सत्रह रुपये छब्बीस पैसे की डायल्यूटेड ईपीएस। लेकिन मेरे लिए ये इंपॉर्टेंट नहीं था, मैं एक क्वार्टर की थी तो उस क्वार्टर के एंगल से बात करेंगे तो हमारी पूरी 30 रुपये की ईपीएस आ गई है। बेसिक ईपीएस 7.89 एक क्वार्टर की, तो चार क्वार्टर की आप निकालेंगे तो वो तीस इकतीस बत्तीस रुपये बनती है, तो वहीं पर वो ईपीएस आ रही है। हालांकि डाइल्यूशंस की वजह से वो इक्विटी जो है थोड़ी डाइल्यूट हो रही है, तो वहाँ पर हमें 5.61 से ही हम कैलकुलेशन करेंगे, जो भी आगे चल के जो कैलकुलेशन करेंगे तो वो जो 30 का हमारा अंदाज़ा था कि 30 ईपीएस आएगी वो 30 आ गई है, उससे भी एक दो रुपये ऊपर ही आई है। तो सिंपल सी बात यह है कि ईपीएस ठीक है, ओके रिजल्ट है, ग्रोथ आ रही है। और इस शेयर्स के बारे में लिस्टिंग पे क्या करना है वो लिस्टिंग के समय पे चर्चा करेंगे। अभी वैल्यूएशन से संबंधित वीडियो मैं आपको एक या दो दिन में जो है दे दूंगा। तो यहाँ पर आपको पूरा एनालिसिस कैसा लगा ज़रूर से ज़रूर मुझे बताइएगा। वीडियो इसी तरीके से देखते रहिएगा और कभी-कभी लाइक भी कर दीजिए, और लाइक अगर आप रेगुलर करते हैं तो कमेंट करिए, और अगर आप कमेंट भी करते हैं तो भाई साहब इसको शेयर करिए ना जो Meghmani Organics के अंदर इन्वेस्टेड थे, क्योंकि अभी वो लोग तो सो गए हैं, क्योंकि Meghmani Organics का शेयर सो गया है, क्योंकि अभी वो डेढ़ महीने बाद दोबारा से लिस्ट होगा। अच्छा, यहाँ पर मुझे एक और बात याद आ गई है जिसको जिक्र करना ज़रूरी है। अब हम में से कुछ व्यूअर्स कह रहे हैं कि जी वो तो शेयर हमारे हम ब्रोकर ने हमारी लिस्ट से ही हटा दिया, हमारे पास तो शेयर ही नहीं रहे। चिंता ना करिए, देखिएगा जो लोग स्टेटमेंट देखते हैं उनको ध्यान रखिएगा, या तो आपका ब्रोकर कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट देता है वो उसमें जाके चेक करिएगा, या आपका ब्रोकर आपको डीमैट का बैलेंस दिखाता है तो उस डीमैट के बैलेंस में जाके उसको चेक करिएगा कि डीमैट के अंदर आपके वो शेयर्स पड़े हुए हैं या नहीं पड़े हुए हैं। तो सबके डीमैट में वो शेयर्स पड़े हुए हैं और इन शेयर्स के बदले में आपको Meghmani Organics के सेम शेयर्स ऑर्गेनोकेम के नाम से मिलेंगे, और इसके अलावा फाइन कैम के 1000 शेयर के बदले में 94 शेयर्स आपको मिलने वाले हैं। तो इंतजार करिए एक से डेढ़ महीने का, तब तक ये शेयर्स हम उम्मीद करते हैं मैक्सिमम टू मैक्सिमम दो महीने का समय शायद हमें लग सकता है, तो दो महीने से ज़्यादा समय नहीं लगना चाहिए और उस बीच में हमारे को शेयर्स अलॉट भी हो जाएंगे और शायद इसी टाइम पीरियड के अंदर वो लिस्ट भी हो जाएंगे। तो चलिए आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं और ऐसी उम्मीद के साथ कि दोनों शेयर्स में हमें एक अच्छे गेन हो, आज की वीडियो समाप्त करते हैं। Thank you very much.